कमिश्ट्री के ये पहले लेसन बहुत ही शंदार और इंपोर्डेंट टॉपीक है, एक्जाम के पॉइंट आउव वीज से पहले लेसन से बहुत ज्यादा अबजेक्टिव सब्जेक्टिव कोसन आप से पूछ लिये जाते हैं, इसलिए इस पहले लेसन को हम बहुत ही चेप्टर के कंसेप्ट किलियर हो जाएगा, और इतना ही नहीं, आपके आने वाले जो एक्जाम होगा बोड का, इससे रिगार्डिंग जो भी कोसन होगा, मतलब अबजेक्टिव हो या सब्जेक्टिव हो, बहुत ही इत्मिनान से आप लिख करके आएंगे, और फिर आप क कोई भी कोसन एंसर करने में एक परसेंड भी जीजक नहीं होगी, थोड़ी सी भी टेंसर नहीं होगी, देखिए, मैं समझा रहा हूँ, रसाइनिक अभी किरिया अंसमी कर रहा, ये जो चेप्टर है न, सबसे पहले एक सवाल बनता है कि अभी किरिया किसे करते हैं, जब दोनों की किरिया आपस में होती हैं, और जब दोनों की किरिया आपस में होती हैं, तो अपन कमिश्टी के भासा में इसको अभी किरिया कहते हैं, फिर समझ येगा, देखिए, अगर एक बस्तु यहाँ है, और दोनों आपस में मिल रहा है, और दोनों कीरिया करके आपस मिलना तो इन दोनों का मिलना ही अभी किरिया कहते हैं बाते समझ में आ गई और बात करते हैं कि जब अभी किरिया दो चीजों का मिलना को कहते हैं तो फिर रसाइनिक अभी किरिया किसे कहते हैं जी हां तो मैं इसको भी समझा रहा हूं देखिए जब दो चीजे आपस में मिलत बाते समझ में आगे बहुत ही जबरदस्ट एंसर है आप जो है ना सुन सुनकर अपने कोपी में लिखते जाए और मैं सभी टॉपी को टच करते हुए आगे बढ़ रहा हूं बात करते हैं जैसे कि सपोज माल लीजिए कि मैगनिसियम नामक एक तत्व है जो ऑक्सीजन के साथ साथ अभी कुल कर रहा है समझेगा मैंगनिसियम नामक एक्टाथो है जो अक्सीजन के साथ या कर रहा है तो बना रहा है लना Schnee उत्पाज जिसे मेगनिसम का ऑक्साइड बन गया तो यह हो गया है रसाइनिक अभी किरिया अब बात करते हैं कि अभी कारक की से करते हैं और परतिकारक की से करते हैं अभी कारक की से करते हैं तो बहुत ही आसान है समझे जब अभी किरिया में भाग कितने लोग ले रहे हैं द एप physicians दो किलिया होगा औरब बात करते हैं कि परतिकारत किसे करते हैं तो मिरे भाई अभी आरकहों यह फिर प्रति करको बात एक ही है मतब बोट आर सेम बर डिफ्रेंड इस तनिमनी समझेगा अभिकारक हो या परतिकारक हो सेम ही होता है यानि अभी किरिया में भाग लेने वालों को ही अभिकारक भी कहते हैं और अभी किरिया में भाग लेने वालों को ही परतिकारक भी कहते हैं और इससे जो बने उत्पाद हो का उसमाज में उसी को कया करता है प्रति फल बिकते उसी को उत्पाद बिकते उसी को यॉगी बिकते यानि अभी बिकते थखांगील फोक सरह तिकल्णीक ने ृज डिखे हैं तो सजा करके आगे बढ़ना हूं है इन में और लंपार्य सबस्रेक्षा हैं और शित्मोद कुंकि मैंने इससे पहले ही आपको बता दिये अभीकि अभीकारक को और उससे बने जो उत्पाध तक हो कोई बीनाम दे सकते हैं मतलब नाम वीक्रम अभी काहना में खोलिए मरे अभीने अबहुत निरूपजन संचित निरूपज़ा मैं ख origin peine Katie फीनिक संविकरन में 50 वहां में तॲिए और में इस प्रिकार व्यक्राण के लिए और फंनिक समय करना और अब बात करते हैं देखिएगा आपसे इक्जाम पूछा लिए जाते हैं सभ्जेक्टिव में में आपसे पांच लिए पूछा है और आप herumि या दिया क्लिक आ और प्रतिफल क्या बना है MgO यानि मेगनेसियम का अक्साइड बना दिया अब सवाल है कि रसानी समिकरण लिखने के क्या नियम है अगर आप से पूछ दे तो यह दिमाग में रखे रहेगा कोई जरूर नहीं कि मेंगनेसियम और रक्षीजन है कोई भी दो तर्तव मिल करके उत्पार बना रहा है उसको दिमाग में रख लिएगा और दिखेंगा कि यह किस तरीके से मैंने इसको इसको सजाने कोशिए बस वहीं बात लिख दीजिए रसानी समिकरण लिखने के नियम का पूरा पूरा उत्तर आपके फोपी पर लिखा जाएगा देखिए पहला लिख धीजिएगा अभीकि recess अभाग लेना वाले अभीकार को बाइ nh और लिखा जाता है अभीकिरया के फाल सरुप बने उत्पाद को नाइं और लिखा जाता है यह दूसरा हो गया फिर तीसरा कि अगर बात करें तो आप कहेंगे कि यदि अभी NPО म मैंने तो मेरे निख हो निख ये देख लिजेगा अभी कारकों और उससे बने उत्पादों को अलग-अलग दिखाने के लिए उसके मद्य हम तीर चिन परदर्शित करते हैं। हो गया आपका पांच और ये पांच जैसे लिखेंगे आपको एदाम तुरां जो है न पांच नमर मिल जाएने वाला है। सोचिए क्या ये बहुत टॉफ है नहीं टॉफ है मेरे वाई उतना जंजट वला हम इंसर आपको सिखाएंगे ही नहीं जिससे आपका पढ़ाई एदम काफी बोजील हो जाए नहीं ऐसा हम बिल्कुल नहीं सिखाने वाले आईए बात करते हैं अगला संतूलित और असंतूल तो बताओ जी ऑस संतूलित है यहीं संतूलित होता है जो दोनों तरफ बराबर हो यहां पर प्रकार को और उसे मनें उस्फण पादों के परमाणु कद्रॉब stiff लेकिन अगर मैंनेamedWe desires न रहें और बोडीकार को और यहीं थैसे तो और यहां नहीं उत्पाद दोनों और परमादों के संगित्र सामान है तो वह संतूलित रसानिक्सानिक्सानिकरन है और दोनों और अगर आगर सामान नहीं है तो उसका बजीशन में जाकर लिए संतूलित है ठीक है अब था हो गया वह गया संथ्रोट मेरा अंगर आगलाटय वाक करें गया कि यांतिकरन अभिकारत तथा उत्पाद के हम सखै कि क्या संकेत होते हैं तो तो स्उपार होगी सब्सक्राइब तो यहां पर सी यू क्या हो गया यह जाई रसी बात है और यह जाई रसी बात है कि सॉलीड बन जाएगा तो एसा होता है कि कभी अभी क्रिया के फॉल्स रूप क्या होता है कि हम लोग गैस को जी से भी हम लोग दिखा देते हैं तो यह क्या होगे आपका यह भौतिक अवस्था के संकेत हो गए तो उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप लोग समझ गए होंगे अब चलिए अगला टॉपिक देखते हैं क्योंकि इस चेप्टर से जितने भी टॉपिक है पर तो समझाने की कोशिश करें और आप समझने के लिए तक यहां हैं मेरी बात को जब भी बात आता रही कि किसे कहते हैं तो लिखेगा कि जब दो आप क्या लिखियेगा कि जभी कभी दो तत्व मील करके यंग उठा जाता है तक अं구나 या छोटा भी योगिक टूट करके दो यह अधिक वागों में भक्त हो जाए तो इस परकार की घट्टा वियोजन अभीकिरिया काला आती है चलिए फिर से हम समझाते हैं मैंने क्या बोला था संयोजन अभीकिरिया और धड़ड़ मैंने डिफिनेशन इसलिए दे दिया ताकि फिर से हम इसको रिपीट करके आपको समझा चैल्सःम और यहां पर 2 तत्व मिल करके क्या बना दिया ऊसानी उतफ़ाइप करने माड़ करें संयोजन इस पढ़कार कि अभी करियाल चैंड किया मतलब क्या संयोग और जूट करके एक साथ मिल करके एक नया प्रोड़क जा बनारी। पर चाना था से पर क्रिया हूं से और केरते हैं है तो इस प्रक्राइब कर यह पक्लेम आ डिए और काली चुन अब यह क्या हुआ कर दोतार सकती है देखिए होता क्या है कि जब दो दिल मिलता है तो एक जान कहा जाता है मतलब दो दूर्ग में पटप में पढ़ जाता है और वियोजन से डाइरेट आपके दिमाग में यह बात या जाने चाहिए कि एक योगिक टूट करके दो या दो से अधिक भागों में क्या हो रहा है विखर रहा है तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ है कि यह जो कली चुना था C-A-O अब जैसे ही इसको एक तपमान पर लेकर करके जा रहा है तो चया अलग हो गया अक्सीजन अलग हो गया तो जब एक यह योगिक कूट करके यह बहुत बड़ा यहाँ टायने कि भासाइड ऑक करता है अ इसके फॉर्म में कर्मनाइक साइट को प्रोडिूस करता है मतलग कि जब एक बहुत बड़ा यह होगी तूट कर दो या दो से अधिक भागों भी भक्त हो जा तो भी भक्त होने कि या घटना क्या कालाती है विव जना भी किरिया कालाती है मेरे बाई टॉपिक है विस्थापन इन दोनों का उधारण सहीत अगर आप डिफिनेशन दे रहा है तो आपको इसका उधारण देने के लिए ठीक है ना सही उधारण देने के लिए आपको विस्थापन अभी किरिया और दिवी विस्थापन अभी किरिया का सॉलूसन आना चाहिए और यह विस्थापन अभी क कि सारे यहांप दीजी तो नहीं पर अगर आप को अब करा देना तो अगर आप चाहते हैं कि अभी क्रिया सिंटी के अंतरकत आये जानावाले जितने भी धातू है उसको तो आप यूँ चिटकियों में याद करना चाहते हैं, तो इसी ग्यापन एकेडमी के प्लेटफॉर्म में, जो प्लेलिस्ट और वीडियो और सौर्ट सेक्शन वाली जो मैनू आता है, उसमें जाकर देखें, सौर्ट वीडियो में हमारा एक वीडियो है, जिसमें अभी क्रिस सिरेणी के अंदरगत आये जाना वले जितने भी धातु हैं, अगर आप नाम याद कर लेंगे तो आपको विस्थापन अभिक्रिया हो, चाहे वियोजन अभिक्रिया हो, किसी परकार की डिफनेशन देने में और उसका उधानद देने में आपको 1% भी दिक्कत नहीं होगी, देखे होता क्या है, कि विस्थापन अभिक्रिया में क्या होता है ना, कि इसमें सबसे मजबूत अभिक्रिया सील धातू, अपने से कम अभिक्रिया सील धातू को विस्थापित कर देता है, तो इस परकार की अभिक्रिया, इस परकार की अभिक्रिया क्या कहलाती है, प्रोगर फास्ट बोल आओ ना तो आपके यूटुब में एक ऐसा सीटम आया है न कि इसको थोड़ा सा स्लो करके भी आप सून सकते हैं ठीक है यहां देखिए एक्चुली क्या होता है जब भी विस्थापन अभिक्रिया आप से एक्जाम में पूछ देखिए विस्थापन अ फी है फ्रस और सींफ पर यह एक तरफ योगिक घंट यानि यह क्या कर रहा है कि एफी सीउ एस तो फोर और सी अब यह कैसे बना तुम्हें बता रहा हूं जबहा आफको अभी क्रेशिऑ से कम जाए विस्थापन अभी क्रेया तो कौन है तो आपको पाचाने में एक परसेंट दीकत नहीं बसरते कि आपको वह अभिक्रिया सिल्धा स्रेड़ी आपको याद होना चाहिए तो आप ज़रूर मेरा वीडियो देख लिए मैं बार बार कह रहा हूं एक चुली क्या है कि इसको समझने से पहले में एक छोटा सा हम लोग सारे जीटें भी देखने वाले होते हैं बैट कर देखते हैं हम लोगको यह पता नहीं होता है कि मजबूत कौन है लेकिन जो विज़य हासिल करताए यानिकि दोनए आदमी किर्केट के मैदान में उतरता है ठीक है ना और जैसे ही इंडिया और पकिस्तान के बीच मैच होती है मैच का खातमा होती है यहीं मैच पुरा खातम हो जाता है तो अंतरता मालूम चलता है कि इंडिया जीत गया वैसे तो इंडिया जीत ही जाता है पकिस्तान से ठीक है तो इंडिया जीत गया तो हम लोग क्या उसका certificate देते हैं, certificate यहीं देते हैं कि इंडिया बहुत मजबूत है, इंडिया इसे strong than Pakistan, क्योंकि इंडिया के सारे खिलाडी बहुत ही अच्छा बैटिंग है, बहुत ही अच्छा फिल्डिंग किया है, और इनके अंदर मजबूती है, जीतने की होसला है, इसलिए दोनों को हम लोग लड़वाते हैं, तो हम लोग देखते हैं कि फेरस जो है ना, फेरस यह कॉपर से मजबूत है, यानि अभी क्रिया सिलता सिरेडी के अंदर कर देखेंगे, तो फेरस पहले आएगा, कॉपर बार में आएगा, इससे पाता यह चलता कि कॉपर जो है ना, फेरस से कम अभी क्रिया सिलता हुए, इसलिए क्या होता है ना, कि फेरस जो है इस योगिक में एंट्री मारता है, और एंट्री मारने के बाद फेरस सल्फेट बना लेता है, यानि फेरस सल्फेट बना लेता है, और कॉपर को विस्थापित कर देता है, ल लेकिन ये दुविविस्तापन अभीका साहया के साथ अई साаз नहीं होता है यह परीबास से यह नहीं हो सकते हैं , बाकि आपने मन से सोडिय मिल भीजी सकते हैं सोडियां सललफора है और बमगर साथ ही स्नयरी कि जितने भी बिसी हैं तो याद कि रहेंगे तो यहाँ सबसे मजभूत अभिक्रियासिलधातू किसी योगी में जा करके कैसे उसको Κ Jian होता ही है साथ ही साद यहाँ पर विस्थापन अभिक्रिया के तब भी बेहार होता है देखि safe यहां पर एक होता है जब sodium और बेरियम यह दोनों का ना तो मालूम यह चलता है ना ठीक है कि बेरियम जो है ना यह सोडियम से काफी मजबूत अभी क्रियासिल्धातू है यानि कि अभी क्रियासिलता सिनेडी को जब आप देखेंगे तो पाएंगे कि बेरियम पहले आता है और सोडियम बाद में आता है इसलिए हम कर सकते हैं कि बेरियम जो है न सोडियम से मजबूत अभी क्रिया सिल्धातु है इसलिए यहां पर क्या हो रहा है कि जब सोडियम सलफिट और बेरियम क्लोराइड के साथ अभी क्रिय बना दिया तो यह था दिवी विस्थापन अभीक्रिया का उधारण और आपको एक बहुत ही जरूरी और इंपोर्टेंट बता हूं आपकी एक्जाम की पॉइंट ऑफ यू से में बता रहा हूं सुनिएगा ध्यान से एक चुली का हो दाने कि जब विवोजन और विस्थापन अभीक्रिया की बात आती है ना तो थोड़ा सा नाम बदल करके भी पूछ लेता है कैसे तो विस्थापन की जगह पर एकल विस्थापन अभीक्रिया भी पूछ लेता है और पूछता है कि निम लिखित में से कौन विस्थापन या एकल विस्थापन अभीक्रिया का उधार अगर आपको उधारन पूछ देखि, इमने से कौन है, जो विस्थापन अभिक्रिया का उधारन है, तो याद रखेगा, एक तरफ जो होगा न, वो तत्व होगा, और दूसरे तरफ योगिक होगा, तो समाझ जेएगा, कि यहीं है एकल विस्थापन अभिक्रिया का उधारन, या विस्थापन आभीकरी City दिए विस्थापन दिए का निमनी खुत में से कौन उधारन है तो याद रखियेगा एक तरफ जोह न यौग और दूसरे तरफ यौगिक एक तरफ योगी और दूसरे तरफ योगी तो यह क्या हो जाएगा दिवी विस्थापन अभी क्रिया का उधारन हो जाएगा समझ लीजिएगा आप से पूछ सकता है यह दोनों में से देखिएगा एक आपको बोर्ड एक्जाम में कोसन ऐसा देखने को मिलेगा यहां से और फूम तरफ योगी दिखाई देगा तो समझ लेना कि दिवी विस्थापन अभी क्रिया का उधारन है तो आप बात करते हैं अगला टौपिक क्या है तो अगला टौपिक की बहुत ही शंदार्ड टौपिक है अक्सिकरण और अभी क्रिया अब देखिए इसका एक और ना हैं जब भी पुछricular कि ऑप्चयान अभीकारक के साथ ऑफ्चैन होता है और जब दोनों को एक साथ अध्यन करते हैं इस परकार के अभीक्रिया को अक्सिकरन आउकरन या उप्चैन या डर्यक्षिंत करते हैं अब देखिए इसको समझने के यह समझने के लिए एक चुली क्या होता कि जब अभी किर्या में भाग लेने वाले क्या मैं अभीकारों के साथ जाह क्या लगा सब्सक्राइब जाscale बना एक साथ अलग अलग घटनाए होती एंग एक साथ इक स्कुवेंश का अधिया करते हैं तो इस परकार कि अभिक्रेट कम लोग किया करते हैं कोई ज़्याराम से समझ आ किया है होता है और अ क्या होता है पहले यहां पर मैं लिखुआ रहा हूं सबसे पहले सामज़ेंजुए कि के साथ क्या होता है एक साथ पिर ऑकरन के किं Pf numbers को थे लिपक्षान का निकलन ऐब यहां पर क्या रहा है नयूची जब निकलता हैं औक शीजन का निकलन ठाछी डिन को जोडेब लूद न हुर occupy नभी बात याओ रहे गना यह वाल यवार स्थ हां तो गरांटि के जैसे कि एक hydrogen और दूसरा oxygen एक नया उत्पाद निर्माद कर दिए अब अक्सिक्राण और घटना देखना कि इन दोनों में हुआ है कि नहीं मैं इस सिक्वेंस में इस समिकरण में रसानी समिकरण के अंतर गत हम देखेंगे कि अक्सीकरण और करन दोनों घटना है अगर दोनों हुई है तो समझ लेना कि ये एक रीडॉक्स रियक्शन का समीकरण है सुनिए का दियान से यहां पर देखिए तो हाइड्रोजन के साथ अक्सीजेन जोड़ गया यहां से देखिए ऑक्सीजेन का जोड़ना क्या का लाएगा अक्सिकरण अक्सि करण हो गया अब यहां पर देखें अक्सिजन के साथ क्या हो रहा है यहां पर देखें कि भाई अभी किरिया में भाग लेने वाले एक अभिकारण के साथ अक्सिकरण होता है और दूसरे के साथ जब अक्सिकरण होता है और दोनों घटनाए एक साथ देखने को मिलती है एक अभी किरिया के फल्सरूप तो समझ लेना दोनों को एक साथ अध्यन करने की किरिया को क्या कहते हैं अक्सिकरण अभी किरिया कहते हैं समय लिए मैं तो यहां पर क्या हो रहा है यहां पर अक्सी करण हो रहा है याँ तो जब अक्सी करण अक्षाً डूनों सब्सक्राइट नहीं तो इस परकार पर Confederate लॉक्स रिएक्षन कहलाती है I hope कि आप समझ गए होंगे अब चली अगला टॉपी तो बात करते हैं अगला टॉपी कि उसमा च्पी अभी करिया और उसमा सोसी अभी करिया तो मैं यहाँ पर भी एक क्या करते हैं कि सपोज मालीजिए कि जैसे आप जब दूद को गर्म करते हैं तो उसके उपर छाली बन जाता है तो छाली बन गया उसका उच्छे उसी तरीका से जब हम लोग किसी भी चीज को जब हम लोग जलाते हैं तो क्या होता है कि वह आग उत्पन करता है मतला बोले तो उसमा च्छी अभी क्रिया करते हैं, और जिसमें उस्मा का सोसड होता है, मतलब बोले तो वो उस्मा को अबसर्ब कर रहा है, तो इस परकार के अभी क्रिया, उसमा सोसी अभी क्रिया कहता है, जैसे example के तोर बने सकते हैं, जब हम लोग रोटी बनाने के लिए तावा को चुलिये के उपर रखते हैं तो पहले तावा क्या करता है जो लोहे के बनी जो तावा होती है उस सबसे पहले पहले उस्मा को अब्जर्ब करता है यानि पहले वो गर्म होता है उसके बाद से उस पर से वो टंपरेचर देना शुरू करता है तब जागर के रोटी ब एक परकार की उसमा शेपी अभीक्रिया, स्वさい जब भोजन लेते है और अमाशय के अंदर जाता है, तो हम लोग बाहर से O Foiker असे चीजन को लेते हैं तो ऑक्सेजन क्या करता बटेंगाने में मधद'T करता चाहिर सभीत है नहीं तो इंपोसीबल टुफाय एंधिग विदाओट अक्सीजन तो एक चुली होता क्या ना कि किसी भी चीज को जलाने के लिए हमें ऑक्सीजन की ज़रुत होती है उसी तरीकस है थे हमारे अमासे के अंदर जो भोजन पचता है इसमें वायू की उपस्तिति होना अनिमारी ह जब वायू जाता है और भोजन पचा लेता है तो उसमें क्या होता है एक भाप के रूप में नाक के माधियम से कर्बंडाई एकसाइड निकलता है और उसी को कहते हैं उसमा छेपी अभी क्रिया हो रहा है अब अगला टॉपिक बात करते हैं कि संचारण की से करते हैं जब कभी धातु अपने आसपास की वातावरण में मौझूद अमल या वायू या नमी के संपर्क में आकर अपनी चमक को खो देता है तो इस परकार की परकिरिया संचारण का लाती है फिर से सुन लीजिए संचारण की से करते हैं उधारण के साथ जब आपको लिखने की बात आप एक्जाम में अराम से लिखेगा कि जब कभी धातु वायू अमल या नमी के संपर्क में आकर के अपनी चमक को अपनी खुबसूर्ती को खो देता है तो इस परकार की परकिरिया संचारण का लाती है जैसे उधारण के तोर पर उधारण लिखेगा कि चांदी के उपर क वसायूग्ध खाद-पदार्थ खाद-पदार्थ जब तेयल यूग्ध और वसायूग्ध खात-पदार्थ उपचाइथ होकर उपचाइथ होना मतलब gonna यह ऑक्सीजन के संपर्क में करके थिक ए ने अपने पहले वाली स्वाधों और गंदों को बदल दे तो इस परकार की परकिरिया को हम लगають विकरत-गंदिता करते हैं फिर से सुन लिजे विकरत गंदिता किसे करते हैं मेरे बाई तो विकरत गंदिता हम किसे करते ह यह जब तेल या वशा-योग्त kills खात पडात उपचैत ह करके उप्चाई तो कर मतलब अक्सीजन के संपर्क में आ करके ठीक ना अपने पहले वाली स्वाद और गंद को बदल दे मतलब महाकने लगे बद्बू समझ रहा ना बद्बू की तरह आने लगा मतलब खाने लाइक ना बचे तो इस परकार की परकिरिया को हम क्या करते हैं व आपके एक्जाम के पॉइंट अभी इंपोर्डेंट है तो आप इसको बारी-बारी से हर एक लाइन को फुरासा ध्यान से समझें इसमें जो चेप्टर ना अमले छारा के इंवलवर तो इसमें सबसे पहला टॉपिक मनता है कि आमले की से कहते हैं जारी सी बात है कि आमले की आप कहेंगे कि ऐसा पदार्थ जो स्वाद में मतलब उसको चेखने के बाद यह सुआद में जो होता है वो खटा होता है जाहिर सी बात है कि हम लोग अपने रोजमर्त के जिंदगे में बहुत चीज़े खाते हैं और जब खाते हैं तो उसमें कोई खटा लगता है तो कोई जो कड़वा तो कोई नमकीन तो कोई मीठा तो उसी तरीका से हम लोग स्वाद को कई भी भागों में बाड़ दिया है जैसे कि जो खटा लगे उसको हम अमलिये परक्रिति को समझते हैं और होता ही है कि हम लोग जब इसको लिटमस पीपर लेकर जाते हैं जब लिटमस क्या है यह चोटा चोटा टापीक को ले करके आगे बढ़ना हो बाखी उस प्लस छार को एक साथ अभी करते हैं तो बनता है लवण लवण तथा जल तो एक चुली काता है जब भी आमल और छार आपस में अभी करता है तो एक उदासीन पदार्थ का निवाण होता है और वहीं उदासीन पदार्थ को हम लोग लवण भी कहते हैं यानि कि जो आमल छार पर्त कोgli वाइव करते हैं यह भी कर सकते हैं क्या जो परकार यो उुंज कर रहा है है वाई लिटमस्ह एक यहां पर बात करते हैं कि तो ठीक है, तो जो सूचक होता है, तो ओरिजिनल सूचक, चुकि वो लिटमस परकृती हो या फिर मालनेते हैं कि गंदिया हो, no problem, बट बात आती है कि सूचक ठीक है, तो सूचक क्या है, हर एक चीज को मैं तोड़ कर और हर एक टॉपिक को मैं समझा अब बात आती है कि सूचक ठीक है, तो जो पदार्थ में, कोई भी पदार्थ हो, दुनिया के कोई भी पदार्थ ले लेजिए, जो पदार्थ में मौझूद अमल और छार की परकृती को बताता है, फिर से ध्हान से सूनेगा, सूचक क्या है, जब ऐसी बात आएगी, कि इसा पदार्थ, जो किसी पदार्थ के अंदर, बने एक ऐसा बेवस्था है, जो किसी पदार्थ में मौझूद अमल और छार की परकृती के बारे में दर्शाता हो, या बताता हो, तो ऐसे बेवस्था को हम क्या कहते है, सूचक कहते है, फिर इंडिकेटर, आप बाई को सूचक एक ऐसा बेवस्ता है जिस माध्याम से हम लोग क्या करते हैं किसी भी पदार्थ में मौझद अम्ल और च्छार की परकार के बारे में पता लगाते हैं ठीक है जिसा सूचक काते हैं बात आती है कि ठीक है तो सूचक कितने परकार के होती है तो भाई मेरे सूचक तो नि हाईड्रेंजिया अब यहां पर देखिएगा आपसे अब्जेक्टि में कैसे सवाल पुछता है कि निलिखित में से कौन एक परकिर्टिक सुचक का उधारन है और उसमें एक यह डाल देगा तो आपको क्या चुनना होगा यह जो अगर आपको याद रहेगा तो इसमें से दि सुचक जो इनसानों के द्वारा बनाये गया है तो ऐसे सुचक को ठीक है ना ऐसी बेवस्ता को हम मानो निर्मित सुचक कहते हैं अब इसके उधारन क्या है तो पहला फिनाप्थलीन और दूसरा होगे मेथिल और तो आप से अबजेक्टिमें यहां पर भी पूछ सकता है कि निमलिखित में से कौन एक मानो निर्मित सुचक का उधारन है और आपको दिया रहेगा लाल पतको भी हल्दी हाइड्रेंजिया और चोथे नमर में दिया रहेगा फिनाप्थलीन तो आपको क्या चुनना होगा फिनाप्थलीन यह यह नाम छोड़ करके मेथिल और भी दिय है एक चुली क्या है कि यह गंदिया सुचक गंदिया सुचक क्या है तो ऐसा बेवस्था जो गंद के माधियम से किसी पदार्थ में मौझित अमल और चार की पड़किति को पता लगाते हैं ठीक है इसका एक्जामपल है वेनीला प्याज और लॉंग यह तीनों पदार्थ क जब आपके घर में कोई फिमेल अगर जब उस प्याज को काटती है तो वहां पर आप थोड़े देर ठार रहीएगा और देखिएगा जब प्याज काटती है तो उसका जो गंद होता है आपके आखों में पड़ता है तो कितना आंख से आंसो गिरता है या फिर आपकी प्या प्याज लंग जितने भी पर चली उधारन है वहीं में बता रहा हूं बहुत कम समय में बहुत चीजे जनकारी देने की पोसिस कर रहा हूं बात आती है कि सब आच्छा देखिए आपकी इस टॉपिक को भी डाल दिया हूं देखिए एक चुली क्या होता है ना कि अब्जिक् जाता है वो है HCL हाइड्र कॉल्रिक अब्जी तो सबसे प्राबल अमल तो पता चले गया ल unanim से प्राबल च्छार कौन है तो आपको आपको याद करना होगा इन्ने होए जिसको बोला जैता है इसको क्या क्या बोलता है वहीं प्राबल आमल और प्राबल चार लेकिन बात आती है कि दूरुबल आमल, सबसे दूरुबल आमल तो पहुत को बताना होगा अगर अपको इस तरीक से बिया रहे गा तो पीट में अबाशाय में हीड्रोखलोरिक आमले का पीछ मन क्या होता है तो आपको कुणना होगा दो लेकिन बात करते हैं पीत रसका पी एच मान क्या आपको पता है कि इस चैनल को लगवर सारे सब्सक्राइब करके रखें ताकि वीडियो अप्लोड होने के बाद सबसे पहले नोडिफिकेशन आप तक पहुंचे 7.6 से 8.6 के बीच में यह काफी इंपोर्टन इसको भी समझ लिजेगा फिर से एक बार समझे पीट में एचल का पीएच मान 1.2 से लगभाग में हम बता रहे हैं 3.5 जो कि एवरेज आउसतन दो ही रखा गया लेकिन जब बात करते हैं कि पी तरस का पीएच मान कितना होता है त अभी पुरी तरीके से चार के तरह बेवार करने लिएं जिसे हमारे शरीर स्रीम में पेट के अंदर अ CDT को गया दूसरा है सीर्का या बेकिंभ या अच्छा है घोल अगर पीते हैं तो समझे तो हमारे आश्रे के अगर उम।की अबफों और यह प्र करता है एंसकी यहा अ जब अमल और चार आपसे मिलता है तो लमळ ताथा जल यानि बोले तो ऊदासीन कर देता है यानि अमल की परकृति को पुरी तरीका से नस्ट और ध्वस्त कर देता है जिसके कारण हम लोग क्या करते हैं खारी परकृति कर लेते हैं अमल की काट के लिए तो आई होब कि यहां हमलग का रसाइनिक तो यहां होगा这 one drew kloric आप जैसे कि यहां पर sebelum प्रत का मैं प्रत क्रिदी सेब्स हैं उसके बात बात करते हैं नरे कि यहां होगा तो क्या बंदा है लमड तता जाल अब इसके रसाइनिक सुत्र के साथ भी देख लीजिए एस सील होगया अमल इन्ने वेच होगया चार जब हम दोनों की बीच अभी क्रिया करा रहा है तो बंदा इन्ने सील और इस्टो और इन्ने सील जाहिर सी बात है कि लमड है और एस्टो और धात्विक औक्साइड कोई हम लोग क्या कहते हैं चारिय कहते हैं नहीं समझा आपने देखें में बता रहा है जैसे कि एक तरफ धातु हो जिसके उपर रिडायन होता है यानि यह और दोनों की भी जब अभी क्रिया होगी ना तो बनेगा इन्ने टू समझ गया तो जब हम लोग चारिय परकृति यह चारिय जो है यह चारिय परकृति की योगी की पाचानी की ट्रीक तो समझ में आ गई लेकिन जब अम्लिय की पाचान करनी है तो क्या करना होगा क्या देखना होगा तो उसके भी कुछ टान्रें कंडिशन है जिसे कि एक तरफ अधातु और दिखे धातु हता है तो जब अभी कनता है जसाधihn पाचानी की मेन तो नू Europ यह होगे क्रिका अदाटु मेरे अलगा तो है टुटल को क्या करें गया अधाट भी संदिए क्या करें गें तो यहाँ पर देखें एक तरफ घाटू है तो भी अगलेंगा फ्रस्ट इस टो अज़ा एक नम चारी ऑंग यह घ्राइब अगर बात करते ठीक यहां की पाचान का पहला तो यहां कि अब यहां पर इस तरीक यहां पर नाम करन करेंगे तो डाइडोजिन कर्बोनेट भी पड़ते हैं तो आई हो कि यहां तक आपको धाथ लवर तथ्था जल ते लवर परकेस करते हैं। लेकिन ध्यान रखेगा अमल और धात्विक अक्साइड को भी अभी किरिया कराएंगे तो लवर ततता जाओ देखिए यह थोड़ा सा ध्यान दिजिएगा कि सब्द अलग अलग है लेकिन घुमा फिरा करके बात वहीं कह रहा है अमल को अध्याट्विक अक्साइड के साथ अ समझ लिए अध्याट्विक अक्साइड को अभी क्रिया कराएंगे तो लवर तततता जल बने तो देखा ना अलग अलग पूछ लेता है आपके एक्जाम में अलग अलग प्रस पूछ देता है लेकिन मतनख अलग रगशकर रगश होते हैं लेकिन क्या ऊड़ा ना कि बात एक ही होता है अभी हम अलगा फिरा करें लिए और नासी ओर फिर टकार डहीं हूब कोई अधूर्य आप यह भी नाया और अधू जल बना दिया फिर बात करते हैं यह अदा तो आपको समझ किया आगया तो बात करते हैं अगला टॉपिक अगला टॉपिक भी काफी इंप्पोर्टेंट एक्जाम की पॉइंट वी उसे जैसे कि आपसे पूछ लेता है कि क्या होता है जब जल के अंदर अमले को डालेंगे तो यह बात साफ हो चुकी है कि जब भी कभी हम लोग किसी पदार्थ को जल में डालते हैं यानि जो पदार्थ जल में घुलन सील होता है और जाहिर सी बात है कि जब हम लोग देखते हैं कि वह हमाने के प्राप्ति हो रहा है वह समझ जाएंगे करती का पतार्थ है लेकिन जब खाभी जल के प्रिया के अदर मु gef्शिन होती है फुक्रियालव पदार्थ या की तो बात करते हैं कि अगर किसी भी पदार्थ की शंतरत साथ करने या उसकी और शरियता कि जाच करने के लिए कोई वोनी चाहिए ना या कोई उपाय उपाय तो होनी चाहिए न तो उपाय या है बीएच एसकेल है कि दिफनिशन लेख गई है आपसे लेकिन एच पुलस सिर्फ आयन मुक्त कर रहा है तो आमल हो जाएंगे तो सारा तो खेल हाइड्रोजन का यह है तो यहां पर इसलिए प्रटेंज आफ इसक्ति होता है ठीक है तो यहां पर पीछ इसकेल का डिरेक्ट मतलब हुआ होगा पोटेंज आप हीरोजन तो कि किसी विण में उपस्तित है रोजन आयंकी संद्र इश्थ कर ने के लिए एक इसकेल विक्सित कि और या जिसने पीए सिकल का यह पी है पीएचिस चुल कितना होता है तो हो सात के बीच में घए रहेगा साथ के बिच में रहेगा तो वो घर आप चाहते हैं लेकिन बात करते हैं चाहते हैं इसा मान कितना है चोड़ा आप जैसे आप से इक्जाम कूछता है कि कोई ऐसा पदार जिसका मान 5 है लेकिन अगर बात करते हैं कि 7 और 4 के बीच में कोई भी अगर पूछ दे कोई ऐसा पदा जिसका पीएच मान कितना है एक आ रहा है तो अब आगे बढ़ते हैं कि क्या होगा देखिए क्या होगा जब लेकिन अब थोड़ा से इसको आपस में लड़ाने के हम लोग पूसिस करे लेकिन उसका पीएच मान साथ हो जा रहा है बाभू यह समझ लिजिए क्यों कि वो उदासीन हो गया नहीं अमलिये परकृति की होगी और नहीं चारिया एक परसेंट भी दर दर हिलने डोलने वाला नहीं है लेकिन बात करते हैं प्राबल अमल रहे और दूर्बल शार मानिजिए को मजबूत रहेगो कम जूट तो कुछ ना कुछ तो होगा कहीं रुजान तो आएगी तो रुजान क्या आएगी कि वो ल अब बात करते हैं कि एक तरफ दूर्बल शार मजबूत और यह दोनों में आपस में जगड़ा होई तो लेकिन परकिर्ति उसकी अमलिय थी और इसलिए उसका पीएचिमान क्या हो जाएगा साथ से कम हो जाएगा अब बात करते हैं कि तरह दूर्बल जार के साथ आप ऑभी कर रहा है लेकिन जानते हो किया रहा है तो चलिए बिना देर के अगला टॉपिक को भी समझ लेते हैं अगला टॉपिक भी आपकी एक्जाम के पॉइंट ऑफी से काफी इंपोडेंट है टॉपी का नाम है क्लोर चार पर क्रिया क्यों रखा गया क्योंकि इस प्रोसेस के माधियां से क्लोरीन और चार की उत्पती होत क्या क्या लोग क्या करते हैं याक्षक को पाले हैं तो क्या तो तो अ परकिला को हैं वियोजी काThis पर क्या है ऑगर इसको चित्रिकी सब्सेकर चिजितफराई कि को शिशिच किए हूँ जैसे कि मैं एक टब लिया और इस थोड़ी सी जल्ले लिया है और उसके पासे मैंने नमक को डाल दिया है ठिक ना? अब ये क्या बन गया? नमक वाली विलियन अब इसमें क्या है ना? कि हमने दो रॉड को रखा ये को बना दिया एनोड और दुसरी को बना दिया कैथोड एक चुली क्या है कि हम देखेंगे ठीक है ना कि यह एनोड और यह कैथोड जो है ना इन दोनों को हम एक बैटरी के माधियम से यानि सूर्स ऑफ एने एलेक्ट्रिक किसी भी विदूद के सोर्स से हम क्या कर दिया इस दोनों रॉड को जोड़ दिया जब जोड़ेंगे तो व यहां पर भी मही हाल होगा कि जब हम लोग एक को एनोड और दूसरे रोड को भी मौन एटरी और जोड़ेंगे तो होंगे ऊचे में लगंड csak और क्या होगा कि एन्ने और सील टूटने लगेगा ठीख न तो एन्ने और सील टूटेगा साथ में एज पॉलस आ भी मुझत होगा वैक्ट में अलग अलग जो है वो क्या ना कि खुंडित होते दिखे अब यहां पर मामला यह है कि क演ौ option पूझन आएगा और कैफोड मीनस से अच्छा रिष्टा बनता है कभी मैंस मैंस से अच्छा होता है मदद Kaplu वाली रेलेश्वन्स होती है और यहां पर यह रिश्टे को अच्छा माना जाता है अपोजित जेंडर में जबा उसी तरीका से कमेश्टी या पर यहां पर बात यह कि एनोड पर कौन जाएगा तो भाई जीस के पास रिए लाएं होगा यानि कि यह चला गया किस पर एनोड पर और तो प्लस आपको कहां पर कैथोड पर तो यहां पर देखें आनोड पर पर यहां पर थोड़ा सा रियेक्शन के मादियों से समझाने की कोशिश किया हो सकता है कि मैंने इस चित्र के मादियों सम्झाने की कोशिश किया अभी तक नहीं समझ में आई तो फिर समझ लेजिए फिर इसी डिफिनेशन को में दोरा करके समझाने कोशिश किया जैसे कि हम ल तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर इस चीज़ का उप्योग भी आप से एक्जामें पूछ लेता है तो समझें यहां पर इस चार का परियोग किस चीज के लिए खिया जाता है धातों से ग्रीज हाटाने सावन तथा अपमार जग या कागज बनाने के लिए इन वेच के इस्तमाल कर लिए जाता है इसका परियोग कहा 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 किया जाता है तो यह आप्शन आपको देखने को मिल जाता है अब बात करते हैं अब बात करतें कि अभी इस्तुगा इंधन तथा खाद के लिए इंधन तथा खाद के लिए इंधन तथा खाद के लिए अमोनिया के रूप में भी किया जाता है आपके इंधन के पॉइंट वी से काभी इंपोरें लगवाल लिख दिया हूं बस आप लाइं बैसे जितना इंपोरें ना जो हर बार इक्जाम में पूछाई पूछा जाता है वहीं चीज में लिखाओ देखिए विरंजक चूड पूछे या बिलीचिंग पावडर पूच तो गोल मूब जैसे देखेगा तो समझे सी यह ओसी यह बीचिंग पावडर का रसाइनिक सुत्र है अब बात करते हैं बेकिंग सोडा का तो देखें बेकिंग सोडा में सोडियां बाइक रबनेट होता है इसको याद कर लिजीगा उसके पासे ध्वान सोडा या वासिंग स यह फोर हाफ तब में पाम में जरीング सोडा का रसाइनिक सुट्र पार जिरस रह टोता है यहां तक आप नगर्ई होता है और कास्टिक सोडा कहे या प्रषार को भात करते हैं तो गुल कोज्च का कर साइनिक सुटर होता है अब बात करते हैं चीनिकान चुंकि चुना होगा तो चुना जल लिए पूजा बूजा पूच दें या चुना जूष दें सीए ओएस टू केल्सियम हाइड्रा अक्साइड अब उसके बात से बात करते हैं संग मरमर या चुना पतर देखिए संग मरमर हो या चुना पतर हो इसमें आप से रसाइनिक सुत्र एक ही होगा सीए ओधर यानि कि एक दो आपजेक्टिव देखने को मिली जाएगा तो चले बीना देर कि हम नेक्स चिप्टर को भी देख लेते तो विडाउट इनले लेट्स उस्टाट पूट्ट फॉर्ट पूट्स जबर्दस और आपकी एक्जाम के पॉइंट ऑफी से चिप्टर हैं देखेगा, बात आती है धातु अधातु की, तो सबसे पहले बात होती है कि आखिर तत्व के निर्माड कैसे हुआ, और तत्व के निर्माड हो भी गया, तो इसको कितने भाग में हम बाट कर देखते हैं, तो देखेए, तत्व के निर्माड परमाडू से होता है, क्योंकि किस ठापन से ही सीखते आरहाए और समझते आरहाए है कि धातु जो विध्वूत और उस्मा का सूचालक होता है जबकी अधातु एसा नहीं होता है और धातु-धातु के बीच में जो रह करके जो दोनों की तरह वेहार करता है उसको हम लोग यह व्यों धातू ऊ实मान होता है। उसके और क्या कुम्हों सकते हैं. ये इसके अंदर कठोरता पाये हैं. इसको कुछ अपुआत democr कि हुभी है। जैसे की sodium उती होता है. ठ punish फिलम है लेगा है। लेकिन इसको याद करनें, आपको चुन पाई गाला इन अब यह खुद बाखुद एक ट्रीक बन जा रहा है नकली ठीक ना तो याद रखिएगा कि धातु जो कठोरता के अपवाद है निमलिखित में से कौन है तो इसमें से तीनों में से कोई एक तत्व कनाम देगा और आप उसको चुनना होगा ठीक आप उसे चुन पाएंगे कब जब आपको याद रहेगा तो इन ए की एल आई यानि की एन एसे होगया सोडियम की से होगया पोटेसियम एलाई से होगया लिथियम ठीक ना और इसका एगनिशन टेंपरेचर इतना हाई होता है न कि इसको जैसे ही मतलब हावा के संपर्क मिले या पानी में डाली तो आग पकड़ लिता है इसको हम लों क्या करते हैं कि क्या अंदर चमक भी पाई जाती है अब क्या बात करते हैं गात ने नहीं हो सकते हैं चमक रहना आप और यह और वर्धक होते हैं यानि कि उसको हम लोग क्या कर सकते हैं पीट पीट कर पतले चादर की तलब भी बना सकते हैं जैसे कि सोना है चांदी है लोहा है तो तरह तरह की बनाते हैं चांदी का भी बनाते हैं और लोहा का जितने भी जो मतलब कार बनाने वाले या बढ़िया बढ़िया जो है जो क्या बात करते हैं कि या और तनन ठंता भी बना सकते हैं जिसको खीच कर पतले तार की तरह भी बना सकते हैं जिसे हम लोग कहते हैं कि धातु की एक और गुण तनन भी होती है अब धातु के और next गूण क्या हो सकते हैं तो विदूत या उस्मा का सूचालग होते हैं भले ही हम इसको लास्ट में लिखे हैं लेकिन ध्यान में रखियेगा इसको हम लोग बच्पन से ही इस भाशा को सुन गलनाग उपाद इसको हात पर रखते ही बता सकते हैं लेकिन छमक होते हैं आदոन वी काफ़ी कपी नहीं होते है काफी कफोर क्या है अब आख करते हैं कि लिए अधातु काफी होता है जब होता है तो प्रते हैं लोग सेखेंगे अधातु काफी कम होता है तो अगर इसका गलनाग की बात करें तो काफी अधिक होता है इसके लिए काफी एनर्जी चाहिए इसको गलाने के लिए तो यहां तक आप समझ गया होंगे तो चलिए बिना देर के अगला टॉपिक भी देख लेते हैं अगला टॉपिक काफी इंपोर्टेंट आपके एक्जाम के आपके लिए अभी थोड़ी देर पहले हैं इसके बारे में जैसे घातु के अंधर अगहात वर्धन्या होती चमता होती है चमक होती है और विधूत और उसमा के सूचालक होते हैं लेकिन अभी कुछ देर पहले जो हम लोग पढ़़ा रहते हैं उससे एक कदम और आगे धा तो क्या होता है तो जाहिर सी बात है कि इसके पहले चेप्टर में मैं समझाने के सबस्क्राइब आपक्षाइड बनाता यह से-क मैंने यहां पर लिख दिया लेकिन दात्विवग अक्साइड बनता है वह छार होता तो इस टॉपिक में बस इतना ही आप से पुछेगा कि जब धातु को अक्सीजन के साथ अभी क्रिया कराया जाता है तो क्या होता है तो यहीं होता है कि अमल होता है यह चाहर होता है लेकिन और कुछ पढ़ते हैं इसे कुछ ऐसे धातु है जो हावा में जलती नहीं है जलेगे मतलब जैसे फ्लैं के साथ नहीं जलती है केवल गर्म होती है जैसे फेरस और कॉपर जिसे लोहा को अगर आप उसको जलानी के कुशिश करेंगे तो वह सिर्फ गर्म होगा ज्यादा से तो श्मीट्र मैं जलती है ज्यादानी पार्ट में आते हैं जो काफी कम अभी करतें और इसमें जंग भी नहीं लगता है चिक्क है अब चलिए बात करतें कि क्या होगा क्या होगा होगा जब हम धातु को अलग तरीकों से अभी क्रिया कराएं घात्विक अक्षाइड चक्स अगर हम इनने के साथ अभी घर गणाएंग तो नहीं तो संबंदित लवन बने और जल बनेगा नहीं एक लिए जैसे कि एनने चील के सांथ भी दिए और तो गष्म सब्सक्राइब अगया तो बनेगा तो वह तो प्रटो के लिए तो फिर्ट नहीं बना कि नहीं बना नब तो क्या बनेगा लेका वगाने क्या बनाम हाइड्रोजन बनेगा इस तरीके से अगर जल के साथ करा देपैंग यहांप निल्क रिखिया और लेकिन यहां पर दाट रिखिया साथ बीगे चरा रहें है तो क्याओवात ओगा की डाभी यह टीका ऒंधित हाट्री एड अच्छाइड को चाहिए लिए यह घया मेरे नव प्रोब्लम लमट तथा हइड्रोजन गैसी बनेगा अगर हम आप देले अब बात करते हैं कि लोहे में जंग कैसे लगता है यानि जंग लगने की क्या प्रोसेस है तो देखे जब भी कभी लोहा अपने वातावरण मेरा करके वायू और नमी के संपर्ग में आकर अपनी चमक को खो देता है या उसके उपर एक धात्विक अक्साइड बोले तो लोहे कि अक्सीजन के साथ अभिक्रिया के फल सरुप उस पर एक परत जंग जाता है जिसे हम लोहे पर जंग लगना कहते हैं ठीक बात करते हैं कि जो लेड है कॉपर है सिलवर है और सोना है इस पर जंग क्यों नहीं लगता है मेरे भाई रेक्टिवीटी स्रीज अगर आप नहीं अगला टॉपिक को भी समझ लेते हैं अगला टॉपिक है खनीज की से करते हैं और वो सकता है कि आपके एक्जाम में बौड इक्जाम जो देने जाएंगे उसमें दो नमर के लिए कुछ दे तो इसलिए मैंने सारे टॉपिक को दो नमर का जो टॉपिक है वहां यहां पर बो लेकिन बात करते हैं कि आयस की से करते हैं तो खनीज यानी जमीन के अंदर खनीज जिन में किसी विशेश धातु या तत्व की मात्रा ज्यादा होती है मतलब कि ऐसे खनीज ज değer धातो या तत्व की मात्र अधिक होती है उन धातो या तत्व को लभकारी की रूपjalे निकल जाता है मतलब कि जो खनीज की प्राप्ती हम भूशमिन के अंदर से ठीक है निकाल करगे जो धातो या ततो को academy की रूप सकता है तो धात्व की निश्कर्षन निमस्कर्षे निकाल करके अलग किया जाता है धात्व का निस्कर्षनक और इलग किया जाता है उस गया है तो प्रित्विक्त्र के भूव्प नदेराने आठिक प्राप्थीटेता है αυτό कि आ keywords य मेज्द करते हैं फिर से देख लिए गैंग का अब बात करते हैं कि अयaस का संधरन क्या करता है तो भाई गैंग को धातू-एक्स साफ किये जाने की परकिरिया को ऐसका संधरन क्या आता है जाना है याने कि गैंग को धाथो अयसक्त साफ किया जाने वाले यान गैंग को बाहर कर दया चाथा और धाथो अलग कर दिया उसी प्रोसिंग या करता है और भरजन की सब्रक्राइब कि रूप में पाएज़ने वाले है Creative को हवा की उपस्तिती observe क्रियक क्या क्या कहलाती है निस्तापन कहलाती है अब बात करते हैं कि संचारण और विक्रत गंदीता क्या है जैसे कि मैंने इस कमेश्ट्री के जो मैंने पूरी एपिसोड में चला रहा हूं इस पहले ही लेशन में मैंने इसको समझाया है विडियो को पहले करके थोड़ा सा देख के लिए पहले ही चैप्टर में विदी देख लेते हैं को चलिए बिना देर की अगला चैप्र परकिर्थी में सबसे अधिक पाया जाने वाले तत्व में 15 अस्थान पर हैं अगर बात करें इस परिथी के सबसे उपरी परत को हम लोग कहते हैं अर्थ करस्ट चिक है तो भूपरपर्टी में मात्र इसका 0.2 परसेंट है लेकिन अगर इसको वायू मंदल की बात करें तो 0.3 परसेंट इसके बाउज़ोद भी हमारे लाइफ इस्टेल में कारवन की बहुत ज्यादा उप्योग है अब बात करते हैं इसका इंपोर्डेंट ठीक है ना इसका इंपोर्डेंट नोट जो है लिखे हुए कार्बन एक ऐसा तत्व है जो सभी जीवों में पाया जाता ह है यहां तक की मरने के बाद भी यानि की कारवन आपके अंदर भी है कारवन मेरे अंदर है और कारवन मरने के बाद भी है तो मिलाज लाकर करके अगर देखा जाए तो कारवन हर वो चीज जो मतलब देखा जाए तो मतलब जो जल जाता है वो कारवन ही है तो देखिए तो मा सब्सक्राइब करें यार तो पहली कछा में दो आएगा और दूसरी कछा में चार आएगा तो इसलिए करते हैं अर्था इसका इसका तो इसका श्रयो जकता की बात करने के लिए कितने लगटान के जरुवत होती है तो जितने देखें अब यहाहां पर किया पर श्रय बच रहा है तो इस तो और चार बज़ गया लेकिन जरूरत है तो अगर यहां पर बाहरी कुसम अगर पांच एलेक्रान होता है तो तो सभी इसकी इसकी इन इसको टेटरा वाइलेंट कहते है अगर पहले एक बचरा है तो हम इसको कहेंगे आपको याद करने कि आथी नमबर के हिसाब से छिटने भी आप लोग याद कर लेगे पुले दस तक यहां पर इसकी बाहरी कुसमें चार इलिकरान बच रहा है तो यहां पर इसको टेटरा वालने इसका नाम तेटरावालेंट रखागया अगर इसकी परकृति की बात करें तो तो दो परक्रिति के होते हैं तो यहां तक आप समझ आई हो और चली इसके बाद हम लोग नेक्ट टॉपिक को दिखते हैं तो आप बात करते हैं अगला टॉपिक है कि कार्बन में अबंधन बोले तुस्सा संयो जी अबंधन तीक है आप देखिए इसके बारे में बता रहे है कुनकी कार्भन की आए यहाइ बता रहा था कि कार्भन की कार्बन की कि परमाडूसंन क्या होती है चेंट यान इसमें और 9-5 यहांब इसकी बारिक उसमें 4 में फिल्लेकष ऑर चार है और यह अस्थाइ सब्सक्षी होता किया रिखान के चाहर की जरूवात पड़ेगे कि क्या करेगा अभी क्या दो तरीकों से बंद बनाएगा, यानि की बंद बनाएगा, यानि संबंद बनाएगा, एक्चली होता है कि हम लोग को पैसे की जबजरुरत होती है, तो हम लोग दूसरे के पास जाते हैं, या हम लोग के पास बहुत पैसे की अधिकता हो जाती है, तो हम लोग अपने जगह पर एस्थिर बने रहते हैं और दूसरा कोई हम लोग उसे मांग कर ले करके जाता है तो जाहिर सी बात है कि अगर पैसे की कमी पड़ेगी तो हम लोग दूसरे के पास जाएंगे या पैसे की अधिकता होगी तो हम लोग क्या करें तो भी हम लोग जा अपने अपने चार एक अन्हीं ऊड़ा है तो चारइं बना करके किसी बना करके यह करता है यह तो फिल अपने पुरी एलक्राण को दे देता है लिए अपने देखने भलग के शॉपoured के बुक में यह topic दिया हुआ है कि साह सायों जी बंधन में आखिर क्या देखने को मिलता है एक ततों दूसरे ततों के बीच क्या होता है साह जी बंधन मंता है अब देखिए रिष्टे की बात करते हैं तो रिष्टे भी आजकल बहुत ज्यादर trending है एक है लॉब मेरेजज और हो जटाका और हुदर लड़की अपने माबाब को छोड़ देती है और लड़का भी अपने माबाब को छोड़ पर खूड़ को илась कर लेढ़ लेता है यहां पर क्या होता है अपने जरूतिकर के लिक्ति हो फैसी मामी पापा हाफ के दोनों राजी होते और उसके मंपापा दोनों तरफ से राजी हो गया तरह में और जिस तरीका से लॉटां को लेकर के भागता है जैसे कि हाइडरोजन हिड्रोजन के बिच जब होता क्या है सॉधी बनता है तुटो नेरे मेंन होता है लेकिन मेगनिसियं और अक्सीज続 impl olv एक बनता है इस सबहुए क्या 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 हुए शेरिंग हो यह इसको दे दिया यह इसको दे दिया इसी तरीका से आदान का अधान को समझना होगा तो समझना होगा और भी बहुत ही जपड़दस आज़े लेकिन जब आसमान तो होते हैं ठीकना आसमान गुण वाले तो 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 उनके बीच क्या होता है आएनिक बंदन बंदन यहां पर देखिए जिस तरीके से दिखाए जाता है तो अगर तो इसलिए आप चलिए अब बात करते हैं कि इलेक्तान की साजा के द्वारा अडूकर निर्माना कैसे होता है तुक है यहाँ पर इलक्तान की साजा हो रहे अब यहां पर एक है और पड़ेगी नहीं पड़ेगी दूसरे हाइड्रोजन के पास जाएगा बोलेगा कि मेरे को एक इसको और इसको एक दूसरी के कर दोनों के बीच एक साजा बनेगा जो क्या होगा यहां इसका निर्माड रहा है कैसे निर्माड करने के हम अभी बता भी दे रहा है कैसे होता है क्या है तो पहली का अच्छा में दो और दूसरी कर आप अब इसका अप तीन हो गया तो नाइट्रोजन के पास मात्र 3 एक यहां पर देखे तीन इलेक्रान की जरूवत है क्योंकि इसको तीन इलेक्रान मिल जाएगा तो इसका पूरा अश्टक हो जाएगा तो अब यह क्या वह जाएगा तो इसका अश्टक्टूरा हो जाएगा तो यह जो एंटू होता है नाइट्रोजन अट आपन के जरी दूए परमाडवी नाइट्रोजन के निर्माड़ करता है अब यहां पर सी एलटू के साथ देख लिए क्लोरीन का कितना होता है 17 दू आट 10 आशाथ 17 यान पर साथ हो तो नाइट्रोजन को सिर्फ एक पर जरूरत होती है और फिर यहां पर नाइट्रोजन की सॉरी कोलरीन का बारीकोस में 7 बज़ गया है यह भी यह जरूरत है इस लिए यह एकलाबंद बना करके अपने क्या करें तो का निर्माड कर लेगा है इस तरीके से जो है कि लिए ट्रानों का साजा करके आड़ू का निर्माण हो जाता है मैं बहुत फास्ट और जल्दी-जल्दी समझा करके आगर बढ़ रहा हूं कि यह बहुत लंबा चिप्टर है इसलिए मैं आपके एक्जाम के पॉइंट ओफिस एदम एक रिविजन के तौर पर यह वीडियो साइ जहां के अब आज चरीएं यहां पर संत्रीत्राइट और असंत्रीत्र कि ऐसे कि एकल बन जबढन के बीच एकल बंद बना है सिःंगल अभंध बनेगा इस तरीकहसे बंद चल जाएगा एंव गए अँगया आपका संत्रीब और हो गया अशंत्री ये भी?. nave यहां पर देख लिए दूट के लिए लखने स्वार्ण गैन यहां पर देख लिए समाणिस असवाया उन्स स्वार्ण आप दिगे होता क्या है जिसे मेथैन बनाना है तो आपको सबसे पहले याद करना होगा नमबर आफ रहां पर शापत से अगर एक लावन है तो मेत पड़ेंगे दो कर्बन है तो यह प्रेंगे तीन कर्बन है तो मेर फ्रोब पड़ेंगे उसके weekend अंग एक कर्बन है नमबर आफ कार बन फ्रॉ हमें लगान है तो में दो कर दो कर दो लिसके नियुक्षप थे सो यह दो तॉ mutuallyट उसी तरी के से बू इत तो यहां पर क्या है न कि अगर कार्वन की संखिया अगर कार्वन की संखिया अगर एक है तो दिखेगा हम सबस्क्राइब और एक है और एक और प्लस यहां पर दू सब्सक्राइब हो जाए कर लिका सब्सक्राइब सबस्क्राइब और इस तरीक बनाएंगे एक बॉंड इधर एक बांड इधर एक बांड इधर इधर एक बांड इधर एक बन इधर फुर्थ बंगे अब यहाँ पर हुआ जोड़ेंगे और डबल रहा है सब्सक्राइब करते हैं तो हम लोग बना सकते हैं देखिए आप जैसे मान लीजिए कि पर यह इसी के सूत्र से हम बना रहे हैं यहां पर क्या है यहां पर है यहां पर क्या है दो दो देंगे और यह पर क्या करेंगे 5 तो सीफाइब एच इनोगे अब इसको क्या करेंगे देखिए अब कर दो किसे बना तो देखिए यहां पर देख लिए डफिए दोधिया बना दभन करना है और अब दोधु भाटें आपनों दो तो फील्यक्ट पर इसाच ऑफीघ देखिया बनें देखिए अब देखि़ा यहां ऍशागी है यहां पर हाइड्रोजन सजा दिया है सज गया है अब देखे दो दुचार दुचो फिर इधर घट गया तो हम यहां का करेंगे यहां पर डबल बंड लगा देंगे देख रहा है तो दूचार दूचार अच्छा एक और चीज़ ध्यान में रखेएगा एक बॉंड बराबर हो यहां बने गया आप इलकंच के लिएब बने वाले जो है उसका ब्राइब करेंट सेनाक् só Like करेंगे और इस जाहां रपाण झाहिए वीद्रिके साथ एक ने अब जो अगला टॉपिक है ना यह आपकी एक्जाम में अब्जेक्टिव प्रशनों में देखने को जरूर मिल जाता है पहुत ही जबरदस्त है सनचनात्मक समावायन यह ऐसा टॉपिक है इससे आपको अब्जेक्टिव में देखने को मिलेगा मतलब कि कोई कंपाउंड मने क सब्सक्राइब के इससे कितने समावाई यह समद प्रशना बन सकते हैं अंब तो नर्म आइट प्रोब्यूट प्रेंट हैस ट्युक्त अउन आपको लगान इन बनाना है तो इस तरीका से आपको सिंगल बॉंड का जै डबल बॉंड का हो चैटीड बन का जीड़ी आट चला सबस्क्राइब लेकिन आई सो में यह होता है यहां से गहां इस तरह इस तरह बाद जाएगा यानिकी यह सीधिया जाएगा और यह इन चीम आइगा अब यहां पर क्या होगा यह की आई अब यह वालाई जोगे कि में टेट्ट प्रोब्यूट पेंट हेग एक और नॉन ती ओके नर्मल नार्मल नॉनेन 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 लेकिन यह जो गया चिसे फिर नाम रखेंगे तो सबस्दूर्ट देकर जा नाम रख रहे हैं अगर यह डबल मंद रहा थे आइसे जायगा सीविद आप रहें लेकिन आ किचा पाशा धाजा नियू की बात टरते हैं तो आठीजैट ईहना और दराषाट दिआ इसको के इसे फॉन वाय झाल मेजिभ यह खुला इसको गिन नो ईपय चीजैंट अब सब्सक्राइड अधान और या बनाता यानिव के यह क्या को शनको इसको समझने कि यह कारव बनागा जर्भ यह य्वां प्र ज कि करेंग एक देद आल प्रवीट तीव प्रवेटें तो यह तो ब्यूंट रहे गई लेकिन यह क्या है साइकलो में है इसको हम साइकलो साइकलो से उकारते हैं तो आई होग कि यह संचनात्मक समयान का जो इंपोर्टेंट फैक्ट है मैंने जो आपको समझाने का कोशिश किया आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा इसनात्मक समयान बहुत इस अपर दस और आपके आपको बना कर देखना होगा और यहां पर देखिए एक कारवन है तब यह तो जाईसी बाते नर्माले बनेगा द आई तो जाकर कर सकता है आई सबाने क्लिए चार करवन वित यहां पर एक बजाबब एक नहीं आपको बात समझ में आगई अगला टॉपिक भी समझ लेत अगला टॉपिक आप इसका इंपोड़ इसका विस्ट इमट रखनव होने वाला है अभी जिसको इंगलिस में करते है है functional group क्या कहते है functional group अच्छा यह जो परक्यात्मक समूव है यह क्या है तो देखिए hydrocarbon से बने जो भी यौगिक होते हैं वो अपना तो एक गुण बनाते ही बढ़ाते हैं लेकिन यहां पर क्या है न कि इस परक्यात्मक समूव में सामिल जितने भी तत्वा है जैसे कि लोगिक में जा करके उसकी दर्शा को बदल देते हैं उसकी गुण को बदल देते हैं तो चलिए हम समझते हैं यह है ब्रृमीन आयोडीन फलोरी अब क्लोरी को Os फूरीन में फ्लोरी अब को फलोरी द लीके लेकिन जब लोग इसाइव इनिगें फ्लोरीन लेकिन जारूरी नहीं कि ऊलोराइड की नहीं है इसको फ्लोर्डृ छी mud अब को इसको जैसे की अगर को को ब Não होता है तो Aukια Lenape wahr तो ऐसे बनता है एक नर्मल मेथेन का एक सनचना सुत्र और इसका हम अगर आयूपी इस नमीन के चल्चर करें तो नर्मल मेथेन हम कहेंगे लेकिन जब इसमें है लोजन ग्रूप के कोई एक भी तत्वा आता है तो इसके गूर को बदल देता है हाले कि ये नर्मल एक मेथेन लेकिन इसमें जैसे ही कुल्च ऴिंटरी वर अभी कहलानें लगा क्लोरोम मेथेन तो दुड़ेखें यहां पर तो इस ह्याँक को विस्थापित कर दिया और यहाँ पर आग्याया यइशाब सियंटरी ऑलिगे तो और एक क्लोरीन आ गया है एच को विश्थापित करके तो यहां पर क्लोरीन आ गया तो इसलिए इसका रसाइनिक सुत्र आप आगे बना लेंगे बहुत इस सौर्ट कोट लेकर के चलना हम अब आईए देखते हैं अब पर क्यात्मक सम्हों कि कुछ और भी है जिसको हम लोग एल्डी हाइड में रखते हैं किटोन में रखते हैं और कर्बॉक्सिलिक अमल में रखते हैं बड़े इत्मिनान से करते हैं तो नाम रखने में बड़ा दीकत होती है लेकिन उसके लिए हमने यहां पर एक छोटा सा ट्रीक आपको संकीत करना चाहेंगे जैसे कि देखिए जैसे किसी टू एच्पाइप ओएच है कि नहीं है तो यह एल्कोहल गुरूप का है जैसे ही देखिएगा ओएच पी करने के लिए हमारे पास एक सेंस होनी चाहिए कि जब भी लास्ट में देखेंगे तो यह तो समाझ जाएंगे कि यह एल्कोहल गुरूप का है लेकिन कार्बन की संक्या 2 है इसको एथ पढ़ेंगे ठीक है एथ पढ़ेंगे प्लस इस कार्मन की हिसाब से यहां पर मान लीज से लिए प्लस अगर इस कार्मन की इर्थ ग्रिद्रो अगरा हिट्रोजन को सजाएंगे तो यह इलकेन गूरूप मेरा जाएगे इसलिए हम एथें अधर गूरूप मेरा रखेंगे गूरूप मेरे यह थिया और इस नहीं की आप लिए तो ने method of लिए लिए आप लोगे लुप है ना तेम दोले लेते यहां धो लिखन हम झोगे तो ऊसके ही पांच हाइडोटन बाद ना सुने सुने वाले वी जो रसायनिक ऊत्रे के है और इसके संद स tasks है लेकिन यहाँ पर लाश्ट में गालाट में ऐसी दासा इखाई देगी जैसे कि इसमें वेशी दिखाई दे रहा था तो लाश्म कैसे जूरा रहा था वांड वो इच उसी तरीका से यहां पर एलडिहाइड ग्रूप से जितने भी बनने वाले सनचना सुत्र होंगे ना उसमें लाश्ट में ऐसा दिखाई देगा बॉंड कार्बन की संक्या है है तो हम दो लीख देंगे दो और यहांगा चाहर और हो गया है अब जो गोगा तो यह को गया अगर सबसे हो गया तो यह हो गया तो यह हो गया अब हम बात करते हैं कि टॉन गुरूप से बनने वाले रसाइनिक सुत्र और उसके शुद्र का तो देखें यहां पर कैसे बनेगा कि टॉन गुरूप का जब होगा ना तो बांड सी ओ और लास्ट में जभी पुनांसियसन और उसमें अगा और इसका दसा कुछ इस तरीका से और उसके पार से डबल बंड और फिर बंड यानि कि यह यहां पर भी बॉंड और यहां पर भी बॉंड इसका मतलब कि इधर भी हईड्रूजन जूडए और इधर बीच बीच में ज़रूर रहेगा ठीक है तो यहां देखिए अब यहां पर कारवन कि संक्यार काउंट करके हम अब इसका नाम करणा करेंगे जिसे करवन किसे करवन किसे टो मेट इथ और यहां पर दूग और करवन है तो मेट एच प्रोप विऊंट यहने चार करवन तो रिखेंगे हैँ एखिए अड़ स्रीज में गेट में मेघर एथूकारवन और मेथ एथ प्रोप रूप नून क्या लिखेंगे ब्यूटेनों तो देख रहा है न रसायनिक सूत्र का जो सीएट रिसी ओसी टू एच फाइब यानि कारवन की जो संख्या है इसके हिसाब से मैं कैसे काउंट करके इसका नाम करन कर रहा हूं जरा देख लिजिए यानिकी एक करवन है तो में दो करवन ह इसका नमकरन कर सकते हैं तो यान सीएच त्यूट or 2 चार तो में इत्रेट प्रोब्यूट ब्यूट लिख बना रहे है उन पढ़न और तो यहां पर वन त्यूट अनूं अब इसका बना हो और से मजीं कर से सबनाइन नहीं देखेँ यह कब चार्बां यह पॉल रहा है यह बीच में ही रहता यह ना सी आ чист आरा यंधे जिर्टो मङरी सितने हो नहीं है य avoir यह बाली डेजाइन आगे बीच में इसको डेजाइन समझ कर दोटेए यहाद कर लीजे देखें अपर कारबन और डॉबल बन और अभी आप पो लाए कितने है डूजन को खर्च कर ने लिए तो है डोजन तीन पीस यहां है और पाच पीस तो यहां दिक एक दो तीन चार पां ब्यूटेनोन का संदचना सुत्र ध्यान से देख लिए जिस तरीका से मैं बना रहा है उसी तरीका से आप दिमाग खपाईए और बनाईएगा ठीक है अब चलिए हम लोग कर्बॉक्सिरिक अमल से बने रसाइनिक सुत्र और इसके संदचना सुत्र को समझते हैं देखिए इतने कार्बन के इसाब से नाम करन करके लास्ट में पढ़ दिजिये यानि कि अगर आपको बनाना होगा जैसे मेठेनों बनाना है तो सबसे पहला बार कि कार्बन की संख्या तो यह करहेगा और इसके पास यह वाला जरू जोड़ना है तो यहा देखिए यह होगा रसाइन चीज़ का मेके की तेक यह और मिद निखेन के पालास यहां पर क्या परांगे लाश्टमे वी लिख लिखे म्जिए प्रीपिर नगे वी तो मेद यंदित यह था नहीं ऑ पूरा नाम से अमेट है तो मेधी तन पूर यह और यह रहा आपका मेथ हैं अमलक का संड़ाचना सूत्र और अधिया अमलक का रसाइनिक सूत्र और करने को बोलेगा तो सी डबल सारी सी ओ ओ ओ एच देसे ही देखिएगा तो समझेगा ये क्या है कार्बॉक्सलिक गुरुप का है और थात ये ओए की गुरुप का है इसलिए हम इसका मेथनोई का अमलग नाम रख दिये हैं तो आई होब कि यहां तक आपको बहुत ही अच्छे जब किसी तेल या वसा को किसी चार के सांथ गर्म करते हैं किसके सांथ गर्म कर सकते हैं चार के साथ तो साबुन बनता है क्या बनता है साबुन बनता है और साबुन बनने की इस परकिरिया को साबुनी करन करते हैं तो आपको समझ में आ गया होगा कि साबुनी करन एक प्रॉसेस का नाम है जिसके जरी साबुन की उत्वती होती है अब यहां पर दिखिए यहां पर दिया और यही इन था यह फोट से बाद बाद पुर वर्ण सी ओर सी सटरिय का गया यह सिर्प सी अचरे से फोटार देना वांव पुर और अगां वह लिए फिरया माद आ लिए पहले भाला इबन कि प्रसेएं चीज यहां पर उतार देना बॉंट ओंट सी ओसी सत्राइश पहें ती यानिकी इसको ट्राइट आप इसको ग्रीस वर्ट राइश ट्राइश टेरे वोलते हैं अब यह क्या करता है यह अभी कर्या करता है तो इसलिए प्लस कचिन दे दिया किसके साथ तो चाहर के स अब यहां यहीं चीज़ जाना से देखिए यह लिए लिए और यहां प्लस लगाए है क्यों क्यूंकि अभी किरिया में एक और वह चाहर इन्ने वे जब यह सारी चीज़े जब अभी करता वह बहुत असाने लिए और यह डाइरे किसके साथ अभी कर रहा को एक साथ तो सी कि कसी तो वे सिरम पाटि इसलिग दिए यह दो सी अन्धोर सब्रलाव में पैसाथ कुलेके थे एक तो सी एक आम आसान में घूत ध्रीया है Hmm करबन ऑक्षिजन और यह नहीं है यह नहीं और जारूरी नहीं है कि अपका देख लिए जब यह अभी आप देख लिए जो उत्पन हो रहा है जो प्रोड़क्ट की उत्पती हो रहे है यह जिली स्वाल बना है और साबून को शोडियम इस्टेरिट भी कहते हैं यह पर देख सुट्र है कि सवाइब देख लिए लेकिए यह पर देखे का इसाबून करने वाला साबून बनता है ठीक है फिर सद्धिया अगर आपसे पूस्ट दे कि कपड़ा धोने वाले साबून का समाने सुट्र क्या होगा अगर आपसे में दिया रहेगा आर बॉंड और आर बांड सबस्क्राइब और आपसे लिए अगया होगा अब इस चेपर का सबसे लाश्ट पीक को समझ लेते हैं करने के लिए ऐसा पदार्त है जो साबून से बेहतर माना जाता है अगर इसकी फर्मूला की बात करके और आपको फूरा कंसिफ्ट दे दिये और आशा करते हैं कि यह जो लाश्ट पीक था बहुत अच्छा परीकर से समझ में आ गया होगा और बीना समय लिए आपको फिर भी कोई दिकत नहीं है क्योंकि यह दो कोशन देखने को मिल जाता एक पर अब जाता है अब यहां पर देखता है नहीं से हमारे आस-पास में तत्वा मिश्ट योगी की रूप में उपस देखते जाहिए आप इसमार्कर को देख रहे हैं यह कुर्सी बहुत सारे चीज़ों को आप देख रहे होंगे ठीकना लिविंग ना विखने बहुत सा पर वहीं कर रहे हैं कि पदाराथ हमने आजपास में तत्व की रूप में उपस्तित हैं डिए चानी तत्व की खूज हुई थी गीतितने चानी अप यहाँ पर देख आप Госणी तुन करन Article 1216 इसमें को इसलिकन और त्दय पोगी करन किया गए सब क्रीकिल से और्थ कें उसके साहट route कीजा सकते जो धातू की आपोजीट में जाकर उसका डिफिनेशन हम नहीं होता है तो सबसे पहले पतू को का किया गया धातू और अधातू में वर्गी क्रीद कर दिया गया चलिए फटाफ हम लेकर चलते हैं उसके बाद से क्या हुआ कि धातू अधातू में वर्गी क्रीद जैसे ही क्या गया डोबराइनर जी आएं और डोबराइनर जी ने अपने त्रीक नियम को परतिपादित किया यानि इनका पूरा नाम है जिए डूबराइनर मतलब बोले तो जुहान उल्फांग डोबराइनर बनाया जितने भी तततों के अनुभव के हिसाब से उसमय तक जिसमाई ये त्रीक समूब बनाया उस समय तक जितने भी यह ग्याद ततों तत्य वह लिए जिने परमालु द्रमयमान कि आरोह करम आधा नहीं बोले तो बढ़ते करम में एं ठीक ना और पांच आर तीन दू इ लेकिन यह आरोही करम में लखने पर बीच वाले तत्व का परमादु दरवयमान और दू दरवयमान का लगभब आउसत होता है इन्होंने अपने त्रीक समू के माद्यम से समझाने के पूसिज किया और इस तरीक से घ्याद तत्व में जो त्रीक समू बनाया उन्होंने ये अ त्रीक समू अब देखिए अन्होंने क्या परमादू दरवयमान के आरोही करम में जोड मनें रखने पद जोड़न होगा चुछ निबद सब्दक का घंट द्रमादॉस में खाने का होता है और पो टेसियम के दिखेंग कि इस वाँ जाहीं होता है इस परमारु दरवयमान र परमारु द्रवमान को बढ़ते करम में सजाव देना तो लिए पहले आएगा सोडियम बाद में उसके बाद आएगा पोटेशिया यह देखिए च्य है बाइस और दो से भाग दिजिएगा तो क्या हो जाएगा वाइस हो जाएगा वाइस निकल के आजाएगा अब यहां पर करें आई एग पूर आज पो आपनाया को अपनाया और अपना करना कर चलो सटया नर बढ़ते करम में बाइस होगया अल्मुनियम बाइस हो मुता हो गया हो इसका परने लिए और 16 मैंने भूठेक्र में जाजा दिया जब तो जाहिर एसी बात है कि तरीक समुंगो सम्हए इ इसको भी प्रेक्टिकल किया तो साइर आजाना चाहिए तो लोगों ने जब सोडियम और पोटेसियम का जोड़ करके और और आसप निकालने के कुशिश किया तो मातर तीस आया मतलब देख लिजिए आभी करके देख लिएगा बाइस और आट जोड़ियेगा तो कितना हो जा तो इनका जो यह त्रीक नियम जो लोगों ने प्रेक्टिकल किया अपने लाइफ में तो इन्होंने जब सजा करके उस तरीके से निकालने का कोशिश किया तो यह सफल नहीं हुआ तो आप चलिए अब नेक्ट जो विज्यानिक आते हैं वो क्या कहते हैं इन ततो के बारे मे तो अब यहां जो नेक्ट विज्यानिक चल करके आते हैं और जो ततो के साथ प्रेक्टिकल करते हैं उनका नाम है निव लैंड और इनका जो नियम है उनका है अस्तक नियम देगे यह 1866 तक सारी ग्यात ततो यानि कितने प्रतो ग्यात हुए थे च्पत यानि जब यह आये ततो के बारे में जो गर्णाम के बारे में बताया उसी तरीके से उनका बातो को मानते हुए दर्वेमान को बढ़ते करमे ब्वेश्थित कर दिए अरो ही करम है और पर टीएक उनका आठवा ततों होगा न वो गूर्धान को सभर आपने और इस तो अर्च नहीं हो लिगा उ यानि जो अपने आठवे ततो के गुर्धार्म की जो बात बताया इसकी तुलना संगीत के अर्ष्टक से किया जैसे सारे गामा पॉद्वा नीशा तो इन्होंने कहा कि किसी भी ततो को उठा लिए जिस समय तक यह चापन ततो की ग्यात हुई थी यह चापन ततो की बारे मालूम जो चला था उसे में बोला कि इन में से कोई भी ततो उठा लिजिए और आप ऐसा करके देखिए पहले जो ततो होगा उसकी ठीक आठवा वाला ततो पहले गुर्धार्म के समान होगा यानि हाइड्रोजन अ आठवा ततो भी धातू ही होगा फिर अगर गैस किसी भी गैस है यानि बोले तो कोई भी अधातू अले ततो उठाली जिए उसका आठवा ततो अधातू ही आएगा यानि समान गुण के होंगे तो इन्होंने बताया और ग्याद ततो छपन में हाइड्रोजन से सुरू करके थोरियम तक समाप्त कर दिया लेकिन पता है इनका कुछ दोस भी सामने आया यानि निव लैंस ने जो अस्टक नियम सावित किया संगीत के सुरू पर भी समझाने का कुशिस क्या और बतलब बताने का भी कुशिस किया कि पर ती आठवे ततो पहले ततो के समान गुण के हों कि पूँकि कुछ ततो के साथ बाद गढ़ नहीं मिल पा रहे तो वह जो था यह च्छपन ग्याद ततो में सिर्फ और सिफ वह केलसियन तक ही अधर भी सब्सक्राइब मतलब कि केल्सियन तक ही यह लागू होता था लेकिन के बाद जो भी अगरता तो उठाया जाता था तो उसके आठ्वे नमबर का जुत्ता तो आता था वह पहले ततोस के समानगोड से नहीं मिलता था इनका ये दोस्त निकल करका आगया अर्था ये विज्ञानिक फ्लॉप हो साइंस में यहीं तो बात है कि सब्सक्राइब बहुत कम पूछता ही नहीं है इमान के चलिए ततो को उनके मूल गुर्धर्म अब इन्हों देखिए मैंडलीफ ने क्या किया चुकि डूबराइनर आया अपना त्रीक समूझ समझाया फिर उसके बाद से मैंडलीफ आते हैं और कहते हैं कि आपना भी क्था अच्छा दूबराख से क्या क्या स्था डिक और बीवाने कर दिया और जिस समझें और उसमें ततो की खोज हुई थी उसके बास इन्हों ने बताया कि उर्धुवा अस्थाम को इन्होंने उर्धुवा और 36 पंक्ती जैसे कि एक दो तीन चार पांच ऐसे करके उर्धुवा अस्थाम बनाया और ततो को इन्होंने अपने आवर सांडी में लिखा और कुछ-कुछ एस्थान छोड़ दिया लेकिन इन्होंने उर्धुवा अस्थम को गुरूप कहा यानि समु कहा और 36 पंक्तिया है इसको पीरियड का यानि आवरत कहा अब दिक इनका भी कुछ लाब हुआ और कुछ हानी मतलब कुछ हद तक 75-90 परसेंट तक यह मतलब सही हुए लेकिन यह भी 10 परसेंट को लेकर यह फेल हो गए मतलब बाद में जो हम अभी आवरत जो साड़नी यूज करते हैं जो प्रियोडिक टेबल यूज करते हो विज्ञानिक हैन्री मोजिले का यूज करते है लेकिन के मे और सड़नी में इनके आवर सड़नी से एक चीज तो पता चला कि ततो का जो गुर्धान था यह सही से जानकारी मिल पा रहा था और परमाडू का भार का सही ज्ञान हो पा रहा था लेकिन के कुछ हानी भी थे जो नए ततवा आयना उनके लिए को छोड़ दिया तो और नहोंने जो जगा चोड़ा था कि यहां पर अभाली किसी का परमाडू संग्या दो है तो हम चार बाले को यहां रहते हैं तो इस हिसाब से परमाडू भार की करब में परिवर्थन देखने को मिला तो कुछ हथ तक यह थोड़ा साभीत हुए लेकिन जो अभी हम लोग जो हम अधुनिक आवर्थ सार्णि हम इस्तेमाल करते हैं वह विज्यानिक जो अबर साणिक को सफल बना आया और बहुती अच्छे ठंसे तुम को सवर्गी कृति की और सजाया तुछ लिए उस जी आधूनिक जूर्वन के परिवर्टन किया गया मतलब यह है कि जो मेंदलीव का आवर्ट सार्णी था वो लगभग लगभग सकार हो चुका था उन्होंने जो अपना आवर्ट सानी बनाया था जो तत्यू को सजाया था तो वह लगभग लगभग 90% सफल हो चुका था वर्स दस पर सेंट जो है इधर अब यह जो भिग्यानिक हैंवी मोजले ने आया बहुत ही अच्छे धांग से तत्यू को वर्गी क्रीद करके अपने आवर्ट सार्णी में सजा दिया देखिए आधोनिक जो आवर्ट सार्णीन है उसे कुछ क्वालिटी इस तरीक से तत्यू की गुर्धान और उनकी परमा अधोनिक और सणी में 18 उर्द्व आस्थम उर्द्व आस्थम जिसे हम लोग ग्रूप कहते हैं तिक और साथ 36 पंक्तिया इने परियर यानिक जो इस तरह इस तरह है मने जो लेटा हुआ है इसको हम लोग प्रियाट कहते है यानि आवर्थ कहा गया अब देकिए जो विग्य में रखा रखा धाट ठाट बथा यहां फैलार आपको स्बद्व क करेंगे bakın तो दो च दिंगर हैं जो जो बॉक्स बने हुए हैं जो पंक्तिया बने हैं दो एक और दो यह एफ ब्लॉक है और इसमें लगवला बस सारे धातु को शामिल किया गया है तो यह है विज्ञानिक हेंड्री मोजले का बहुत ही जबरतस्ट और सफल आवर सारणी यहां पर थोड़ा सा देख लिजिए यह तोटल एक से लेकर के बान बेर्स लेकिन अब कहेंगे की टोटल मिला करके बांविर तो तो एंट इतने और भी सारे तो कहा से आगा तो मैं बता रहा हूं देख और जिसकी जैनकरी आपको मिलती है वह सभी तटू को लैब में बनाय गया है यह जिए जैसे यहां पर आप द पूरेनीम में वाहाँ ऐ अधियन करते हैं और यह अगर सवाल बन तो यह रहा आपका पूरा का पूरा कमेश्ट्री का एपीसोड फूल एपीसोड बहुती कम समय में बहुत ज्यादा कंसेप्ट देने की मैंने कोशिश किया है अच्छा लगे तो दोस्तों में जरूर किजिएगा वीडियो को लाइक कर दिजिएगा अगर चैनल पर नहीं तो स